Om Sai Ram welcome to Sai Samarpan channel. मैं हूँ आपके साथ में मिन्नी और आज मैं एक्सपीरियंस लेकर आई हूँ विद्या जी का, जो वेस्ट बंगाल से हैं। उनका बहुत ही प्यारा एक्सपीरियंस है शिरडी का और कैसे कैसे बाबा लीला करते हैं उनके साथ में, कैसे बाबा ने उन्हें शिरडी बुलाया और वहाँ बुलाने के बाद बाबा ने कैसे कैसी उनके साथ में लीला की है, वो मैं आपको वन बाय वन बताऊँगी कि किस तरीके से बाबा ने उन्हें लीला दी और इतनी प्यारी प्यारी, इतनी अद्भुत लीलाएँ कि बाबा के कैसे कैसे रूप है ना, ये हम कभी समझ नहीं पाएँगे, कभी नहीं। तो चलिए आते हैं उनके अनुभव पर विद्या जी के। क्या हुआ कि जो विद्या जी की छोटी सिस्टर है कविता जी, तो उनकी कुछ बेटी की प्रॉब्लम है, उनके कानों में कुछ सुनाई नहीं देता है, कम सुनाई देता है। तो वैसे ही मेरी उनसे एक दिन बात चल रही थी, तो उन्होंने अपनी परेशानी रखी कि ऐसे ऐसे प्रॉब्लम है और समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ और बाबा मुझे कब शिरडी बुलाएँगे। तो बात करते करते अचानक से मेरे मुख से निकल गया कि आप एक काम करिए, आपके घर के आसपास कोई भी शिरडी अगर जा रहा हो तो उनके हाथों बाबा को एक पर्ची लिखकर, अपने परेशानी लिखकर भेजिए। और द्वारिका माई में जो दान पेटी रखी हुई है ना, जो द्वारिका माई जहाँ पर है, जब आप शिरडी कभी गए होंगे तो आपको पता होगा कि जब आप द्वारिका माई के दर्शन करने जाते हैं तो वहाँ पर एक बहुत बड़ी सी दान पेटी रखी हुई है, जहाँ पर लोग दक्षिणा डालते हैं, तो वहाँ पर लोग पर्ची भी डालते हैं अपने प्रॉब्लम्स की। तो मेरे मुख से निकल गया कि आप एक काम करिए, वहाँ पर पर्ची आपको डाल के आनी है या किसी से डलवानी है। तो जो विद्या जी हैं, जो कविता जी की बड़ी सिस्टर हैं, वो मालेगांव गई हुई थी, क्योंकि कविता जी और विद्या जी की जो और भी एक सिस्टर हैं जो मालेगांव रहती हैं, तो विद्या जी वहाँ गई हुई थी। तो कविता जी ने मुझसे कहा कि आप ही विद्या जी से कहिए ना कि विद्या जी तो मालेगांव गई हुई हैं और मालेगांव से शिरडी बहुत पास में है, अगर वो चाहें तो वो जाकर पर्ची डाल सकती हैं। तो मैंने उनको बोला कि चलिए ठीक है, जब भी मेरी विद्या जी से बात होगी तो मैं उनसे ज़रूर कहूँगी कि वो वहाँ पर जाएं तो आपकी बेटी के नाम की पर्ची वहाँ पर डालें। तो क्या हुआ कि उसी दिन, जिस दिन मेरी कविता जी से बात हुई है, उसी दिन शाम की बात है, मैं विद्या जी से बात कर रही थी, उनका फ़ोन आया, सडनली फ़ोन अपने आप ही आया उनका, और मैं उनसे बात कर रही थी। उन्होंने मुझे बोला फ़ोन करके कि मैं कल दीदी मैं शिरडी जा रही हूँ। तो मैं बहुत खुश, मैंने कहा कि मैं आपको तो बोलने ही वाली थी कि आप शिरडी जाइए और अगर आप जाएं तो कविता जी की बेटी की पर्ची आप वहाँ पर दान पेटी में डाल के ज़रूर आइए, तो मैं आपको बोलने ही वाली थी। तो उनका अचानक से ही खुद फ़ोन आया कि मेरी प्लानिंग बन गई और मैं काफ़ी टाइम से अपनी सिस्टर के घर पे यहाँ पर आई हुई थी मालेगांव, और मैं काफ़ी टाइम से सोच रही थी कि मैं शिरडी जाऊँ। अंदर से ही मेरे अंदर उतावलापन हो रहा था, एक तड़प थी बाबा से मिलने की कि मुझे जाना है शिरडी। और हमारी कल की प्लानिंग हो गई है जाने की और मैं नेक्स्ट डे ही शिरडी जा रही हूँ। और जो मेरी बड़ी सिस्टर है वो जा रही हैं और उनके कुछ कज़न्स हैं वो साथ में जा रही हैं। दो तीन कज़न्स हैं उनकी, वो भी साथ में जा रही हैं। और जो इनकी दीदी का जो ऑफिस का कोई स्टाफ का था वो एज अ ड्राइवर बनकर जा रहा था गाड़ी चलाने के लिए। तो ये लोग पूरे सब लोग मिलकर पांच लोग शिरडी जाने वाले थे। तो इन्होंने मुझसे कहा, तो मैंने इनसे कहा कि अरे मेरी अभी सुबह ही तो कविता जी से बात हुई है कि अगर कोई जाए तो उन्होंने कहा कि पर्ची डलवाने के लिए, तो मैं आपको बोलने ही वाली थी कि आप शिरडी जाओ और अगर आप जाओ तो आप ऐसे पर्ची डाल देना। तो वो बहुत खुश कि वाह, बाबा ने मुझे कल बुला लिया और मैं इतने दिनों से मालेगांव में थी, मैं रोज़ बाबा के आगे अर्जी लगाती थी कि बाबा मुझे शिरडी बुला लो। तो अब यहाँ से शुरू हुई बाबा की लीला। बाबा ने उनको पहले शिरडी बुला लिया तो वो नेक्स्ट डे शिरडी निकल गई। और वो हमेशा बाबा का नाम जाप ही करती रहती हैं, बाबा की उदी 24 घंटे अपने पास रखती हैं। तो क्या हुआ, जब ये लोग शिरडी पहुंच गए उसके बाद में इनको समाधि मंदिर में इतने अच्छे से दर्शन हुए, बहुत अच्छे से इन्होंने दर्शन किए। उसके बाद में क्या हुआ, जैसे कि मैंने आपको बताया कि द्वारका माई का मैंने इन्हें पहले से ही बोल दिया था कि अगर आप जाओ तो कविता जी की बेटी की पर्ची वहाँ पर डाल देना। तो इनके माइंड में तब से ही था कि मुझे वहाँ जाना है और द्वारका माई में पर्ची डालनी है, ये ठान कर गई थी बिल्कुल। तो क्या हुआ, जब ये समाधि मंदिर पहुंची, इनके बहुत अच्छे से दर्शन हुए, बहुत अच्छे से। अब देखिए बाबा की परीक्षा, जब बाबा परीक्षा लेने पर आते हैं ना, तो बाबा छोटी छोटी परीक्षा अपने बच्चों की ज़रूर लेते हैं। तो क्या हुआ, जब इन्होंने समाधि मंदिर के दर्शन कर लिए तो वहाँ जैसे कि लाइंस लगी होती हैं, वहाँ बहुत बड़ी बड़ी लंबी लंबी लाइन लगी हुई थी द्वारिका माई की। तो इन्हें द्वारिका माई के दर्शन करने थे। तो इन्होंने पहले सबसे पूछताछ की कि अब मैं द्वारिका माई के दर्शन कैसे करूं। तो किसी ने बताया कि आप गेट नंबर तीन पर जाइए और वहां जाकर आपको द्वारिका माई के दर्शन होंगे। तो ये लाइन में लग गई। लाइन में लगने के बाद इतना रश, इतनी भीड़, ये बहुत परेशान। और जो इनके साथ में लोग जो थे, जो इनकी सिस्टर थी और एक ड्राइवर जो इनके साथ था, स्टाफ का मेंबर, वो इनके साथ था। सुबह से ये लोग भूखे प्यासे लगे हुए थे और भीड़ देखकर तो लग रहा था कि दोपहर के एक दो आराम से बच जाएंगे। और जो इनके साथ के लोग थे वो बोलने लगे कि चलो चलो रहने दो, आपको यहाँ बहुत टाइम लग जाएगा, दर्शन यहाँ होना बहुत मुश्किल है, बहुत लंबी लाइन है, कम से कम यहाँ चार पाँच घंटे आराम से लगेंगे दर्शन के लिए, तो चलते हैं यहाँ से, दर्शन बाद में करेंगे। तो विद्या जी तो कहते हैं ना, ज़िद पर आ गई। अब जब बच्चे ज़िद पर आते हैं ना तो बाबा फिर किसी को नहीं देखते, फिर अपने बच्चों की ज़िद ज़रूर पूरी करते हैं। और ये तो ज़िद पर आ गई और इन्होंने सबसे कहा, जो भी इनके साथ में थे, कि अगर आपको जाना है तो आप जाओ आप जाओ जाकर होटल में खाना वाना खाओ, जो करना है आपको वो करो, लेकिन मैं अगर Shirdi आई हूँ तो मैं द्वारिका माई के दर्शन करे बिना तो यहाँ से नहीं जाऊँगी। मुझे वहाँ जाना है, बाबा के दर्शन करने हैं और दान पेटी में अपनी पर्ची डालनी है परेशानी की, उसके बाद ही मैं यहाँ से जाऊँगी। मुझे कुछ भी हो जाए मैं यहाँ से हिलूँगी नहीं जब तक कि मेरे दर्शन नहीं होते। तो अब इनके घर वाले परेशान हो गए कि अब क्या होगा। जो इनकी सिस्टर साथ में थी उनको लगा कि अब तो ये नहीं जाएगी और ये ठान कर आई है, ये नहीं जाएगी। अब देखिए बाबा का चमत्कार, पहले बाबा परीक्षा लेते हैं, उसके बाद में क्या हुआ, जो इनकी सिस्टर थी, जो इनकी बड़ी सिस्टर थी, वो जो गार्ड था ना, उनको बोलती है कि भैया आप एक काम करिए कि इनको अंदर भेज दीजिए, बाकी हम लोग यहाँ रह गए तो कोई बात नहीं, लेकिन इनका दर्शन करना बहुत ज़रूरी है, ये बिना दर्शन करे यहाँ से नहीं जाएँगी, तो प्लीज़ आप इन्हें दर्शन करने दीजिए। तो वो गार्ड कहता है कि अरे अगर मैं इन्हें दर्शन करने दूँगा तो ऐसे तो सभी लाइन में लगे हुए हैं, ऐसे तो बहुत सारे लोग लाइन में हैं, मैं किस किस को अंदर भेजूँगा, ये अकेली नहीं है, बहुत सारे लोग हैं। तो इनकी सिस्टर हंसकर ना गार्ड से कहती है, अरे भैया आप पैसे ले लो, लेकिन आप इन्हें अंदर जाने दो। तो वो जो गार्ड था वो हंसने लगा। तो वो विद्या जी से कहते हैं, अच्छा आप मुझे पैसे देंगी, ठीक है चलो दो पाँच सौ रुपये दो। तो विद्या जी ने कहा हाँ ठीक है मैं देती हूँ, और ये पर्स में से पाँच सौ रुपये निकालने ही लगी थी। तो वो गार्ड हंस के बोलने लगा, अरे नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए, आप पैसों को अपने पास रखिए, आप मत दीजिए। तो फिर पता है क्या हुआ, तो फिर गार्ड ने कहा ठीक है आप पाँच मिनट का इंतज़ार कीजिए, मैं कुछ करता हूँ। तो गार्ड ने पता है क्या किया, इनके लिए स्पेशली वीआईपी लाइन में से इनको कट किया और जो इनके साथ मेंबर्स थे और विद्या जी थी, यानी कि पूरे पाँच मेंबर्स थे ये लोग, इन सभी पाँचों मेंबर्स को अलग से एक लाइन में, जो वीआईपी लाइन होती है उसमें उस लाइन से निकाला और इनके स्पेशली जाकर द्वारिका माई में दर्शन हुए और इतने सुकून से इतने अच्छे से हुए। इन्होंने दान पेटी में अपनी पर्ची डाली, बाबा के आगे अपनी अर्जी रखी, बाबा के दर्शन किए और वो हंस रहे थे। वो बार बार गार्ड इनको देखकर हंस रहे थे। इन्हें ऐसा लग रहा था कि जैसे वो साक्षात बाबा हैं और बाबा इन्हें हंस रहे हैं देखकर, जैसे कि इनकी परीक्षा ले रहे थे। पहले इतनी भीड़ में इनको खड़ा कर दिया कि देख रहे थे कि ये जाएँगी नहीं जाएँगी, क्या करेंगी। तो बाबा भी परीक्षा लेते हैं ना अपने बच्चों की कि ये जिस विश्वास से, जिस उम्मीद से ये मेरे पास आ रही है, तो क्या ये उसके लिए सक्षम है, क्या ये खरी उतर पाएगी। तो बाबा भी ना चेक करते हैं अपने बच्चों को। तो बाबा ने वैसे ही इनको चेक किया और उसके बाद जब ये हट पर आ गई, ज़िद पर आ गई कि नहीं मुझे तो दर्शन करने ही हैं, चाहे आप पैसे लो चाहे आप कुछ भी करो, मैं तो यहीं खड़ी रहूँगी।
भूखी प्यासी रहूँगी लेकिन दर्शन करे बिना यहाँ से हिलूँगी नहीं। तो वो गार्ड हंसने लगा इन्हें देखकर और सिर्फ और सिर्फ इन्हें ही विद्या जी को और विद्या जी की फैमिली को ही अंदर जाने दिया। और वो बार बार देख के हंस रहे थे और चाहते ना तो वहाँ जितने भी लोग थे, जितने भी लोग लाइन में खड़े थे, वो सभी लोग ऑब्जेक्शन कर सकते थे। क्योंकि ये लोग विद्या जी और विद्या जी की फैमिली वाले धीरे धीरे नहीं बोल रहे थे गार्ड को कि आप पैसे ले लो या आप हमें अंदर जाने दो, इस तरह से धीरे धीरे नहीं बोल रहे थे, बहुत ज़ोर ज़ोर से, जैसे मैं आपसे बात कर रही हूँ इतना ही बोल रहे थे, जिससे कि सबको सुनाई दे रहा था। वहाँ पर किसी ने भी ऑब्जेक्शन नहीं किया। चाहते तो वहाँ बहुत सारे लोग ऑब्जेक्शन कर सकते थे और गार्ड ने इतनी भीड़ में से जहाँ पर चार पाँच घंटे लग रहे थे, वहाँ पर बस विद्या जी और विद्या जी की सिस्टर और जो उनका ड्राइवर था उन्हीं को चार पाँच लोगों को लाइन में से निकाला और वीआईपी लाइन में भेजा। और जैसे ही ये वीआईपी लाइन में गई और जैसे ही ये अंदर पहुँची, सिर्फ इनकी फैमिली इकलौती फैमिली थी जो अंदर द्वारिका माई के अंदर गई और ये अंदर जाते ही ना जोर जोर से चिल्लाने लगी, ओम साई राम, ओम साई राम, बाबा बाबा। मतलब वहां पर ना ये बिल्कुल दीवानी हो गई थी, बिल्कुल पागल सी हो गई थी कि बस बाबा और मैं और कोई नहीं। और जो गार्ड था इन्हें देखकर हंस रहा था, इन्हें ऐसा लग रहा था कि जैसे वो बाबा हैं और बाबा इन्हें देखकर हंस रहे हैं कि मेरी कितनी दीवानी है ये, कितनी बड़ी दीवानी है, कितना प्यार है इससे मुझसे। तो बाबा ना ऐसे परीक्षाएं लेते हैं अपने बच्चों की। और जब ये द्वारिका माई से निकल रही थी दर्शन कर कर, तो वहां से इन्हें उदी का एक पैकेट मिला, जो उदी प्रसाद स्वरूप मिलती है, वहां पर इन्हें दिया गया। और मैं आपको बताना भूल गई थी कि जब ये समाधि मंदिर में जब ये दर्शन के लिए गई थी, तो जब ये समाधि मंदिर में गई ना, तब भी वहाँ लाइन में बहुत भीड़ थी, लेकिन उसके बावजूद भी ये बाबा के लिए शॉल लेकर गई थी, बाबा के लिए कुछ कपड़े लेकर गई थी। तो ये वहाँ पर गई और वहाँ पर जाकर ये रुकी भी बाबा के पास में, ये कम से कम पाँच मिनट रुकी और बाबा को निहारती जा रही थी, बाबा के आगे हाथ जोड़ रही थी। पाँच मिनट इनको वहाँ पर रुकने दिया और इतनी ज़्यादा भीड़ थी, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अगर Shirdi में भीड़ होती है ना तो रुकने नहीं दिया जाता, तो इनको वहाँ भी पाँच मिनट तक रुकने दिया। ये आराम से इन्होंने बाबा के दर्शन किए। उसके बाद आप सभी जानते हैं जब समाधि मंदिर से हम लोग दर्शन कर कर बाहर की तरफ निकलते हैं ना, तो वहाँ पर सभी को एक एक पैकेट उदी प्रसाद के रूप में दी जाती है। तो जब विद्या जी निकली तो इनके साथ में जितने भी लोग थे सभी को एक एक पैकेट ही मिला, लेकिन इनके हाथ में दो पैकेट रखे गए और इन्होंने आगे से पूछा भी उनसे कि ये मेरे दो पैकेट हैं, तो उन्होंने कहा हाँ ये आप ही के दो पैकेट हैं। मतलब देखिए कि सबको एक पैकेट दे रहे हैं, सिर्फ इन्हीं के हाथ में सिर्फ दो पैकेट, और इनके पूछने के बावजूद भी वो इनसे कह रहे हैं कि नहीं ये आपके ही दो पैकेट हैं।
उसके बाद में जो बाबा को इन्होंने शॉल या जो कपड़े बाबा को स्पर्श कराए थे समाधि मंदिर में, तो इनको बोला गया था कि ऑफिस में जाकर जमा कराने हैं। तो ये ऑफिस में गई और ऑफिस में इनके साथ में जो इनका ड्राइवर था, जो स्टाफ का मेंबर था, वो इनके साथ गया। और जो इनकी सिस्टर्स थी ना, वो बाहर बैठ गई थी और ये और इनका जो ड्राइवर था वो दोनों ऑफिस में गए, जहाँ डोनेशन ऑफिस होता है ना उदी वाला, वहाँ पर गए। और वहाँ जाकर ये एक काउंटर पे खड़ी हुई। तो काउंटर वाले ने इनसे पूछा कि आपका नाम बताइए, तो इन्होंने बोला कि मेरा नाम विद्या है। फिर इनसे पूछा कि आप ये बताइए कि आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, आपका शहर का नाम बताइए। तो इन्होंने जो अपना बताया वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल में जहाँ पर ये रहती हैं वो कंप्यूटर में शो ही नहीं हो रहा था। आप सोचिए कि कंप्यूटर में ऐसी कोई जगह है कि आप नेट के ज़रिए कहीं भी अगर आप सर्च करते हैं किसी भी एरिए को या किसी भी एड्रेस को, तो वो शो नहीं करता। ऐसा कभी हो सकता है? तो वहाँ पर वो शो ही नहीं कर रहा था। और जो वो लोग कंप्यूटर वाले जो बैठे हुए थे काउंटर वाले, तो वो हंस रहे थे कि ये क्या है। तो उसके बाद क्या हुआ, इन्होंने फिर अपना आधार कार्ड निकाला और आधार कार्ड अपने जो काउंटर वाला था उनको दिखाया, तो वो फिर भी उन्होंने देख लिया। उसके बाद उन्होंने पाँच सौ रुपये की पर्ची स्लिप बनाई इनके नाम की, विद्या जी की, उदी के लिए, और स्लिप इनको दे दी और उदी के दस से पंद्रह पैकेट इनके हाथ में रख दिए। तो इन्होंने पाँच सौ रुपये निकाले देने के लिए। जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है कि इनके नाम की उन्होंने स्लिप काटी पाँच सौ रुपये की, तो पाँच सौ रुपये तो हर कोई देता ही है। तो इन्होंने पाँच सौ रुपये निकाले, तो उन्होंने पता है क्या कहा जो काउंटर पर बैठे हुए थे कि नहीं नहीं आपका काम हो गया, आप जाइए, बस आपका काम हो चुका है, आप जाइए, आपका काम हो गया। और वहीं काउंटर के पास में एक हस्बैंड और वाइफ थे, फिर वो इनको देखकर हंसने लगे और बोलते हैं, अरे आप इतनी दूर से आए हैं, आप वेस्ट बंगाल से आए हैं। अब आने को तो Shirdi बहुत लोग दूर दूर से भी आते हैं, आउट ऑफ कंट्री से भी आते हैं, आउट ऑफ इंडिया से भी आते हैं। तो जब ये वेस्ट बंगाल से गई तो इनको देख के इतना आश्चर्य हो रहे थे और हंस रहे थे। और जब कंप्यूटर में इनका एड्रेस नहीं आ रहा था ना, तो इन्होंने कंप्यूटर वाले को बोला कि आप रहने दीजिए, मुझे स्लिप वगैरह नहीं चाहिए, आप एक काम करिए, मुझसे आप पैसे ले लीजिए और आप मुझे इसके बदले उदी दे दीजिए। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, आप यहीं खड़े रहो, आप मुझे मेरी ड्यूटी करने दो। और देखिए पाँच सौ रुपये की स्लिप काट के इनके हाथ में दी और इनसे एक रुपया भी नहीं लिया और दस से पंद्रह पैकेट उदी के इनके हाथ में रख दिए। अब कई लोग ये बोलेंगे कि इन्होंने तो बाबा को शॉल चढ़ाई थी, बाबा को कपड़े दिए थे ऑफिस में, शायद इसलिए ही इनको उदी के पैकेट दिए। तो चलो मान लिया, लेकिन आप ये सोचो कि अगर इन्होंने बाबा को कपड़े दिए, बाबा को शॉल चढ़ाई, तो उसके बदले इनको भेंट स्वरूप उदी के पैकेट तो वैसे ही मिल जाने चाहिए। तो फिर वो स्लिप किस बात की? तो वो पाँच सौ रुपए की जो उन्होंने स्लिप काटी कंप्यूटर से, वो किस बात की काटी और इनके हाथ में दी? और इन्हें कुछ समझ नहीं आया कि पाँच सौ रुपये की स्लिप भी काट दी और मुझसे एक रुपया भी नहीं लिया। ये बहुत शॉक्ड थी।
फिर ये खुशी खुशी इन्होंने उदी के पैकेट लिए, बाबा के प्रसाद लिया और ये वहाँ से बाहर निकली। खुशी खुशी इनके बहुत बहुत अच्छे दर्शन हुए। इन्हें हर जगह ये एहसास हुआ कि हर जगह बाबा हैं, हर जगह। इन्हें शिरडी में हर जगह, हर पल पल एक एक कदम पर इनको ऐसा लगा कि बस हर जगह मेरे बाबा हैं। इनका उदी के पैकेट मिलना, बाबा के इतने प्यारे दर्शन मिलना और इतना समय वहाँ पर रुकना और वीआईपी दर्शन होना, ये एक बहुत बड़ी अपने आप में बात है जो बाबा निकाल कर अपने बच्चों को ले जाते हैं। और जो भी इनके साथ में लोग थे वो बाद में हंस रहे थे इनके ऊपर कि देखो कि इनकी जिद कैसे बाबा ने पूरी की है। और वो लोग भी शॉक्ड थे क्योंकि वो लोग बाबा से जुड़े हुए नहीं थे, बस वो इनके साथ में गए थे दर्शन के लिए। और विद्या जी ही बाबा को बहुत मानती है, लेकिन वो लोग भी मानने लग गए। जब उन्होंने सब कुछ देखा ना अपनी आँखों से, तो वो भी मानने लग गए कि एक्चुअली कुछ ना कुछ तो बात है बाबा में। और जिस तरह से ये कर रही हैं और ये जिद पे जिद कर रही थी बाबा को, और बाबा इनकी जिद भी पूरा कर रहे थे। बार बार हर कदम पर बाबा ने इनकी जिद को पूरा भी किया। और एक छोटा सा एक्सपीरियंस और है इनका कि जब ये शिरडी गई, उसके जाने के पहले एक दो दिन पहले की ही बात है मालेगांव की, तो ये अपनी सिस्टर के साथ में अनाथ आश्रम गई थी किसी, तो इन्होंने सोचा कि जो बच्चे होते हैं उनको कुछ ना कुछ दे आऊं, तो ठंडा लेकर ये गई थी। तो शाम के वक्त गई, तो शाम के वक्त छः बजे तक वो जो अनाथ आश्रम होता है वो बंद हो जाता है और इन्हें पता नहीं था। ये और इनकी सिस्टर गए थे। तो जब ये वहाँ पर पहुंची तो वो बंद हो चुका था, लेकिन इनकी रिक्वेस्ट पर उन्होंने इनको परमिशन दे दी। वैसे परमिशन किसी को देते नहीं हैं वो लोग, तो इनको परमिशन मिल गई। जब इन्होंने अंदर गई, इन्होंने एंट्री की, एंट्री करते ही बाबा की बहुत बड़ी फोटो अनाथ आश्रम में लगी हुई थी और विद्या जी देखकर इतना ज़्यादा खुश हो गई कि बाबा आप यहाँ पर भी हो, आप कण कण में हो, आप हर जगह हो, मैं जहाँ भी आपको ढूंढती हूँ ना आप मुझे वहीं मिलते हो। और शिरडी में नहीं, ये जहाँ भी जाती है ना, ये मालेगांव में या वेस्ट बंगाल में कहीं भी जाती हैं तो इनको हर जगह बाबा के ही दर्शन होते हैं। ये कहीं भी जाती है ना, इन्हें बाबा कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में दिख ही जाते हैं कहीं ना कहीं। तो इनका बहुत ही प्यारा एक्सपीरियंस था शिरडी का और इनका काफ़ी टाइम से मन था कि ये शिरडी जाएं और ये शिरडी गई, बाबा ने इन्हें अचानक से बुला लिया और इतने प्यारे प्यारे बाबा ने अनुभव भी दिए, इनको एहसास कराया कि मैं तेरे साथ हमेशा हूँ, हमेशा। तो I hope हम सभी को बाबा शिरडी बुलाएं और जल्दी जल्दी बुलाएं, सबकी मनोकामना बाबा पूर्ण करे।
और हम सब Shirdi जाएं। ऐसे ही बाबा हम सबको प्यारे प्यारे अनुभव दें, अपने दर्शन दें और सबकी झोली बाबा भरे, सबको आशीर्वाद दें। ये मेरी बाबा से मनोकामना है आपके लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपकी कोई एक्सपीरियंस है तो स्क्रीन पे चल रहे नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं लूँगी समाप्ति। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए ओम साई राम, जय साई राम।